आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, सच में sky is not the limit. बहुत अच्छी खबर आ रही है कि Indian Navy ने दो लेडी एयरबॉर्न कॉम्बैटेंट्स को वॉरशिप पे तैनात कर दिया है। ये पहली बार हुआ है कि जब औरतें जो हैं वो वॉरशिप्स पे तैनात रहेंगी और मिशंस कंडक्ट करेंगी। युद्ध हुआ तो ये अपनी सेवाएँ देंगी। बहुत अच्छी बात है। अभी एक मूवी आई थी, आपने देखी होगी, गुंजन सक्सेना, बहुत ही बढ़िया मूवी थी। हालाँकि उसमें air force का जिस तरीके से पोर्ट्रेल किया गया है उसमें विवाद भी हुआ, लेकिन वो मूवी आप देखिएगा, अच्छी मूवी थी वो। तो उसमें भी दिखाया है कि एक जो, जो औरत होती है उसके बहुत बड़े सपने होते हैं कि उसको आसमान छूना है, उसको प्लेन उड़ाना है, और कैसे वो air force में आती है और फिर देश की सेवा के लिए कमाल कर दिया उन्होंने कारगिल में। कहने का मतलब यह है कि अगर औरतों को मौका दिया जाए तो वो देश की सेवा बहुत अच्छे से कर सकती हैं। लेकिन जेंडर इनइक्वालिटी, डिस्क्रिमिनेशन होता ही है, आज से नहीं सदियों से होता जा रहा है, होता आ रहा है। लेकिन अब जो है चीजें बदल रही हैं। Indian Navy ने बहुत ही प्राउडली इसको बताया है कि अब से two women naval aviators will be deployed on warships for flying missions. इससे अच्छी खबर हो ही नहीं सकती। हालाँकि इस लेक्चर में हम इन दोनों के बारे में जानेंगे, इनको बहुत बहुत बधाई। साथ ही साथ हम थोड़ा सा इतिहास भी देखेंगे, वुमेन इन फोर्सेस, इसका इतिहास भारत में क्या रहा है। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, आप StudyIQ का ऐप डाउनलोड करके इनको अवेल कर सकते हैं। तो Indian Navy ने इसको अनाउंस किया है, मंडे को ये अनाउंस किया कि पहली बार two women officers will operate flying missions from warships. अभी तक क्या होता था, अभी तक दोस्तों कभी भी वॉरशिप्स पे ये लोग तैनात नहीं थे। जिन वुमेन्स को navy डिप्लॉय करती थी, they were basically in logistics, ठीक है, मेडिकल विंग्स, बेसिकली खाने पीने का सामान, सामान इधर से उधर ले जाना, लेकिन कभी भी वॉरशिप्स पे मिशंस के लिए तैनात नहीं किया जाता था। मतलब युद्ध में डायरेक्ट एंट्री अब मेडिकल चीजों के लिए हो गया, लॉजिस्टिक्स के लिए हो गया, इन सब के लिए वुमेन्स को तैनात किया जाता था। लेकिन अब युद्ध में भी भाग लेंगी। They will operate flying missions from warships. Navy ने अपने स्टेटमेंट ने यह बोला है, स्टेटमेंट में यह बोला है कि एक और हिस्ट्री है Indian Navy के लिए कि दो औरतों को सिलेक्ट किया गया है to join as observers, airborne tacticians in the helicopter stream.
और अब first set of women airborne में ये आ गई हैं and they will be operating from the warships. ये Indian Navy ने स्टेटमेंट दिया and they are feeling very proud. We should be proud. जितनी ज्यादा इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले औरतों को उतना अच्छा है, हमारे लिए उतना अच्छा है। इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, बता देता हूं कि मैं इंस्टा पे आ गया हूं और आप मुझे यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं जब ट्रैवल करूंगा तो अपडेट्स डाल दूंगा यहाँ पे, तो आप मुझसे मिल भी सकते हैं। नाम क्या है? SLt Kumudini Tyagi and SLt Riti Singh. They are part of the 17 officers of the Indian Navy. 17 officers को चुना गया है जिनमें से ये भी हैं। ये warships पे डिप्लॉय रहेंगी। अब आप देख सकते हैं 13 officers of the regular batch and 4 women officers of the short service commission. Service commission पे हमेशा से विवाद रहा है। सर्विस कमीशन की बात करें तो बहुत ही कम समय के लिए औरतों को चुना जाता है, परमानेंट नहीं होती है, परमानेंट कमीशन नहीं होता। शॉर्ट सर्विस 5 साल के लिए, 10 साल के लिए, 4 साल के लिए। तो परमानेंट कमीशन दो ना, परमानेंटली इनको डिप्लॉय करो। इस पे विवाद काफी टाइम से रहा है, तो इनको अवार्ड किया गया। कोची में सेरेमनी हुई और इन सारे ऑफिसर्स को अवार्ड किया गया, जिसमें से ये दो ऑफिसर्स भी शामिल थी, SLt Kumudini Tyagi, SLt Riti Singh. अब हम थोड़ा सा इतिहास देख लेते हैं वुमेन का क्या रहा है Indian Navy में। देखो 1992 से पहले, 1992 से पहले जो औरतें थी ये सिर्फ और सिर्फ मेडिकल स्ट्रीम के लिए ही आर्म्ड फोर्सेस में आती थी। मतलब भाई देखो, मेडिकल स्ट्रीम में नर्सेस की जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो मेडिकल स्ट्रीम में, आर्म्ड फोर्सेस में भाई फोर्स की बात हो रही है तो आपको डॉक्टर्स की जरूरत पड़ेगी, नर्सेस की जरूरत पड़ेगी, मेडिकल स्टाफ की जरूरत पड़ेगी, और उसमें औरतों का रोल बहुत ज्यादा अहम होता है। ज्यादातर एक one of the best profession जो फीमेल्स के लिए माना गया है वो नर्सिंग भी है। बहुत सारे आप देखेंगे, हालांकि मेल नर्सिंग भी होती है लेकिन female जो है वो नर्सिंग में जाती है। तो इससे पहले क्या होता था कि दवाई दारू के लिए औरतों को चुना जाता था, आर्म्ड फोर्सेस में लिया जाता था। लेकिन जुलाई उन्नीस सौ बानवे से क्या हुआ, navy ने वुमेन्स को इंडक्ट करना स्टार्ट कर दिया, स्पेशल एंट्री स्कीम। और सिर्फ navy ने ही नहीं, इसी दौरान air force ने भी चलाई थी। गुंजन सक्सेना पहली थी ना, तो ये they started inducting women through special entry scheme. Special entry scheme अब तो बाकायदा सब ऑनलाइन होता, उस समय तो पेपर में एड्स निकाले जाते थे। लेकिन वही है ना कि शॉर्ट सर्विस कमीशन होता था कि कम सालों के लिए, 1 साल, 3 साल, 4 साल, परमानेंट कमीशन इनको नहीं दी गई थी उस समय। Selected branches of the navy, कुछ सिलेक्टेड ब्रांचेस के लिए उन्नीस सौ बानवे से यह हुआ कि women officers को भी navy में शामिल किया। navy ने अलाउ किया कि औरतें भी अब समुंदर को छू सकती हैं, पूरी दुनिया घूम सकती हैं।
और उसके बाद उन्नीस सौ बानवे से लेकर अभी तक बहुत सारे ब्रांचेस ऐड किए गए। कौन कौन से? ट्रैफिक कंट्रोल, ट्रैफिक कंट्रोल होता है बहुत इंपॉर्टेंट, शिप में भी भैया, समुद्र में भी ट्रैफिक होता है ना। Observers, law, logistics, education, naval architecture, pilots in maritime reconnaissance and naval armament inspectorate. तो ये सारे ब्रांचेस जो हैं ये ऐड किए गए। ऑब्जर्वर्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है भैया, देखते हैं कहां से हमला है, मिशंस होते हैं बाकायदा। अब देखो अभी जैसे एलएसी का ही है तो air force जो है वो देखती है ना कहां कहां, सब ऊपर से ही पता चलता है, तो ये फ्लाइंग मिशंस होते हैं। कारगिल में भी तो यही हुआ था ना, कारगिल में हमारी air force ने लगातार army को सपोर्ट दे रही थी, फ्लाइंग मिशंस हुए थे, ऑब्जर्वर्स थे, ठीक है। और warships तो भैया इंडियन ओशन और इधर बे ऑफ बंगाल हो गया, इधर अरेबियन सी हो गया। तो भारत की बात करें, भारत को तो टू फ्रंट वॉर स्ट्रेटजी अपनानी है। टू फ्रंट वॉर पे मैंने आपसे पूछा था, आपने बोला था लेक्चर बना दो, तो मैं बनाऊंगा बहुत जल्द। टू फ्रंट वॉर मतलब क्या, इधर पाकिस्तान है, इधर चाइना है, दोनों से निपटना है। और उसमें हमारी navy का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। navy का उन्नीस सौ बासठ में navy के हाथ बांध दिए गए थे, लेकिन उसके बाद 1965, 1971 में तो navy ने पूरी बैटल, मतलब आधी से ज्यादा बैटल तो 1971 में Indian Navy ने जिता दी थी। कमाल की कहानी वो रही है। कारगिल में navy का रोल था नहीं कोई ज्यादा। तो navy के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको अपने मैरीटाइम बॉर्डर की भी तो रक्षा करनी है। आप देख ही रहे हैं चाइना का स्टांस कैसा है, तो उसमें औरतों का इंडक्शन बहुत ही अच्छी बात है, और हम जितना ज्यादा करें उतना अच्छा है। भाई हमारे यहां देखो काबिलियत पे कोई रुका, रुकावट तो होनी नहीं चाहिए। औरतें बहुत बहुत ज्यादा काबिल हमेशा बाजी मारती है, तो काबिलियत पे रुकावट क्यों? अगर आप काबिल हो, टैलेंट हो, टैलेंटेड हो, जैसे यूपीएससी में होता है, तो आप आगे आओ। और यही Indian Navy ने किया है। हालांकि यहां पे एक और चीज हमको नोट करनी है कि देखो जैसे air force और navy में भी क्या होता है, army और air force में भी क्या होता है, मतलब तीनों में ही वुमेन्स जो है अभी करेंटली उनको कमीशन्ड ऑफिसर, मैंने बताया ना कमीशन शॉर्ट दस साल पांच साल एज अ कमीशन्ड ऑफिसर उनको इंडक्ट किया जाता है, अदर रैंक्स उनको नहीं दी जाती है, ठीक है। Junior commissioned officer, non commissioned officers, इस तरीके से वुमेन्स को लिया जाता है। लेकिन मैंने बताया 2000 में क्या हुआ था कि women officers from the medical and logistics इनको डिप्लॉय करने लगे थे ये लोग नेवल शिप्स पे। अब चैलेंजेस तो बहुत ज्यादा होते हैं, आसान तो होता नहीं है। लॉजिस्टिक पार्ट तो आसान है, आपको सामान इधर से उधर ले जाना है, लेकिन ऑब्जर्वर्स लार्ज शिप पे एज एन ऑब्जर्वर navy से मतलब यहाँ पे शिप से प्लेन उड़ाना, helicopter उड़ाना, ये आसान नहीं है। माइंडसेट पे बहुत बिलीव, देखो यहां पे क्या है ना कि आदमियों को तो ट्रेनिंग दी जाती है, आदमियों को तो 20 साल से 30 साल से जब से हमारा देश आजाद हुआ है तब से ही ट्रेनिंग दी जा रही है, लेकिन औरतों को तो ये तो अभी नया नया है ना, तो अभी थोड़ा सा तो सेट होने में टाइम लगेगा ही लगेगा। लेकिन again it depends on the mindset. पिछले दिसंबर में भी navy ने induction of women officer as pilot of the Dornier aircraft ये भी अनाउंस किया था।
ठीक है, जो एक तरीके से का फिक्स्ड विंग एयरक्राफ्ट है, एश्योर एस्टैब्लिशमेंट से ऑपरेट करते हैं। तो इसमें भी इन्होंने बोला था कि अब से एक औरत उड़ाएगी इसे। और मंडे को दो और वुमेन, यानी कि अब navy, navy को भी समझ में आ रहा है, हमारी आर्म्ड फोर्सेस को भी समझ में आ रहा है कि भारतीय सेना में औरतों की जरूरत है। अच्छा, ऑब्जर्वर्स होते क्या हैं? दे आर एयरबॉर्न टैक्टिशियंस। मैंने बता दिया ऑब्जर्वर्स क्या बेसिकली ऑब्जर्व करते हैं, helicopter से जाते हैं या फिर फिक्स्ड विंग एयरक्राफ्ट से जाते हैं जो कि navy ऑपरेट करती है। ठीक है, ऑब्जर्व करते हैं कि सब कुछ ठीक ठाक है कि नहीं, क्योंकि जितना बढ़िया आपको ऊपर से व्यू मिलेगा उतना अच्छा नहीं मिल पाएगा ना। ऊपर से जाइए आपको सब पता लग जाएगा, helicopter से प्लेन से जाइए पता लग जाएगा कि कौन कितना आगे बढ़ा है, कौन क्या स्ट्रेटजी बना रहा है। अभी देख रहे हैं कि चाइना के एयरक्राफ्ट ताइवान के ऊपर से गुजर रहे हैं। तो अभी तक जो है women were inducted as observers for fixed wing aircraft. ऐसा नहीं है, ये पहली बार नहीं है, ऑब्जर्वर्स एज एन ऑब्जर्वर्स इनको लिया जाता था, लेकिन फॉर फिक्स्ड विंग एयरक्राफ्ट। अब ये फिक्स्ड विंग एयरक्राफ्ट क्या है? ये भी एक तरीके का एयरक्राफ्ट ही होता है, लेकिन छोटे-छोटे नहीं होते, आपने देखा होगा। यार मैं कैसे बताऊं, छोटे-छोटे एयरक्राफ्ट जो होते हैं, मुझे एक पिक लगा देनी चाहिए थी, देखा होगा कि अक्सर, अ, navy इसको ऑपरेट करते हैं, छोटे एयरक्राफ्ट होते हैं, ठीक है। तो ये फिक्स्ड विंग मतलब बड़े पैमाने पे औरतों को एंट्री नहीं दी गई। Helicopter is very important, यहां पे helicopter स्ट्रीम में इनको एंट्री दी गई है। तो अब हेलीकॉप्टर्स भाई फ्रंट जो warships होते हैं ना, हेलीकॉप्टर्स को ही सबसे ज्यादा डिप्लॉय किया जाता है। Now women officers will be deployed on front line warships, जहां से हेलीकॉप्टर्स ऑपरेट करते हैं। परमानेंट कमीशन, ये भी अभी मैंने बताया कि इस पे भी काफी दिक्कतें हैं। देखो ये वैसे तो बहुत अच्छी बात है, जितने भी एक्सपर्ट्स हैं उनका मानना है कि ये एक प्रेरणा, प्रेरणादायक कदम है, ये इंस्पिरेशन है, क्योंकि बहुत सारी औरतें आना चाहती है आर्म्ड फोर्सेस में लेकिन आ नहीं पाती हैं। Navy, air force, army अगर इस तरीके के कदम लेंगे तो बहुत टैलेंटेड वुमेन्स जो हैं वो हमारी सेना में आएंगी। और ये भारत एग्जाम्पल भी सेट कर सकता है जेंडर इक्वालिटी का, कि हम किसी से भेदभाव नहीं करते, सेट करता ही आया है। तो ऐसा है कि ये इंस्पिरेशन भी है, लेकिन इतना ज्यादा मीडिया हाइप हो रहा है, प्रेशर भी ज्यादा ना हो जाए, ये भी कंसर्न दिखाया है। जहां पे भी औरतें आती हैं वहां पे मीडिया हाइप होता है, स्पेशली अगर वो पहली बार हो रही हो तो मीडिया हाइप की वजह से थोड़ा सा प्रेशर भी क्रिएट होता है। अब परमानेंट कमीशन की बात करते हैं। परमानेंट कमीशन हमेशा से एक टसल रही है। देखो, अ, केस हुआ था Union of India and others versus Annie Nagaraj and others. उसमें एपेक्स कोर्ट जो थी, जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और अजय रस्तोगी ने यह बोला था जेंडर इक्वालिटी की बैटल जो है ना वो माइंड की बैटल है।
This is the battle of mind. ये हमारे माइंड में ही है जेंडर इनइक्वालिटी। हमको अपने माइंड को पहले ठीक करना है। और हिस्ट्री जो रही है, औरतों की हिस्ट्री बहुत अच्छी नहीं रही है। पहले तो औरतों को तो इंक्लूड ही नहीं किया जाता था। अगर आप हिस्टोरियोग्राफी देखेंगे तो औरतों की तो इतिहास है ही नहीं। ये तो आजादी के बाद से हमने औरतों को इंक्लूड करना शुरू किया, तो इनको तो हमेशा साइडलाइन किया गया है, लेकिन अब नहीं। सारे कानूनी अधिकार, सारे कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं इनके पास। तो ये सुप्रीम कोर्ट ने मार्च में बोला, एपेक्स कोर्ट ने बोला, वही सुप्रीम कोर्ट, उन्होंने बोला कि women officers from short commission in the navy to be eligible from getting for getting permanent commission. अब शॉर्ट कमीशन को हटाओ, परमानेंट कमीशन दो भाई, इनको परमानेंट करो। ये क्या है कि ये कितना टैलेंटेड इंसान है, उसको पांच साल बाद आप वापस भेज रहे हो। अरे उसको परमानेंट करो, उसको जब तक वो चल रहा है उसको चलाओ, जब रिटायरमेंट एज है तब उसको भेजो। तो ये शॉर्ट कमीशन की ये जो कंट्रोवर्सी है हमेशा आप देख सकते हैं। शॉर्ट सर्विस कमीशन की बात करें आर्म्ड फोर्सेस में they are of ten years, लेकिन इसको चार साल से एक्सटेंड किया जा सकता है, ठीक है। और इसके बाद they are eligible for the permanent commission. अब बहुत सारे रीजंस दिए गए थे कि देखिए ये मदरहुड की प्रॉब्लम है, छुट्टी ले लेंगी, फिजियोलॉजिकल मतलब फिजिकल एट्रीब्यूट्स अलग होते हैं, लेकिन कोर्ट ने साफ बोला कि ऐसा कुछ नहीं है भैया, टैलेंट से टैलेंट सबसे ऊपर है, ठीक है। और यहाँ पे पूरे इनके पास संवैधानिक अधिकार है ना, हर इंडिविजुअल के पास संवैधानिक अधिकार है। और यहाँ पे आर्म्ड फोर्सेस को ये इंश्योर करना चाहिए कि इनको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले। हिस्ट्री ऑफ डिस्क्रिमिनेशन जो रही है अब ऐसा ना हो। तो ये परमानेंट कमीशन पे आ, सुप्रीम कोर्ट ने बोला। लेकिन दोस्तों ये खबर बहुत अच्छी है और हम बधाई देना चाहेंगे। और अभी आने वाले समय में क्योंकि अब औरतों का प्रेजेंस बढ़ रहा है हमारी फोर्सेस में, और ये बहुत अच्छी बात है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.